Hey everyone, welcome to my YouTube channel. तो यार आज ना हम इस वीडियो में Topological Sorting करेंगे। क्या करेंगे? Topological Sort करेंगे यूजिंग डीएफएस। इससे पहले हमने कान्स एल्गोरिथम के बारे में पढ़ा था, मतलब Topological Sort ही किया था बीएफएस से। अब अगर मैं तुम्हें वापस से Topological Sort थोड़ा सा बताऊँ तो बेसिकली हम लोग Topological Sort में क्या करते हैं, जितनी भी इसकी नोड्स होती है, मतलब जितनी भी वर्टाइसेस जो होती है हमारी, उनको हम सॉर्ट कर देते हैं इनके इन डिग्री के ऑर्डर में, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ तो जीरो की इन डिग्री यहाँ पे टू है, फोर की इन डिग्री यहाँ पे क्या है, फोर की इन डिग्री यहाँ पे जीरो है, फाइव की इन डिग्री जीरो है, टू की इन डिग्री वन है, थ्री की इन डिग्री टू है और वन की इन डिग्री वन है। तो अगर मैं इसका Topological Sort करूँ तो सबसे कम इन डिग्रीज वाले सबसे पहले ले लेंगे। तो हम क्या ले लेंगे यहाँ पे, पहले फाइव फोर, ये फोर फाइव भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में हमारा कौन आ जाएगा, वन टू आ जाएगा, अगेन टू वन हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर ज्यादा इन डिग्रीज वाले थ्री जीरो या फिर जीरो थ्री, ये इसके पॉसिबल Topological Sort है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बीएफएस से कर लिया था, आज हम करेंगे डीएफएस से। तो यार पहले तो एक काम करती हूँ, मैं इसकी एडजेसेंसी लिस्ट बना लेती हूँ। तो यार जीरो की लिस्ट में मतलब जीरो से एज किस किस पे है, किसी पे भी नहीं है, कुछ नहीं आएगा। वन से एज कहाँ कहाँ पे है, तो वन से एज कहाँ पे है, केवल थ्री पे है, तो थ्री आ जाएगा। टू से एज कहाँ पे है, टू से एज जा रही है थ्री पे, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। फिर उसके बाद में हम देखें तो फाइव नहीं फोर, फोर से एज कहाँ कहाँ पे है, पहले थ्री के बारे में बात कर लेते हैं, तो थ्री से एज कहीं पे भी नहीं है। अब मैं फोर से बात करूँ तो फोर से एज कहाँ पे है, एक तो जीरो पे है और एक वन पे है, ठीक है। फाइव की बात करूँ, फाइव से एज कहाँ पे है, फाइव से एज है हमारी जीरो पे और टू पे। ये क्या बन गई, ये बन गई इसकी एडजेसेंसी लिस्ट, हमारे Graph की एडजेसेंसी लिस्ट आ गई, मतलब पड़ोसियों की खबर हमने ले ली है यहाँ पे। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक काम करती हूँ, पहले तो मैं है ना एक विजिटेड वेक्टर बनाती हूँ कि यार जिसको हम ऑलरेडी देख चुके हैं, हम दोबारा तो देखेंगे नहीं, तो विजिटेड का हमारा यही मतलब होता है। अब क्यों बना रही हूँ ये आगे थोड़ा और समझ में आ जाएगा। तो उसमें मैं अपनी सारी नोट्स को रखवा लेती हूँ और इन सबको किससे इनिशियलाइज करा देती हूँ, फॉल्स से, कि अभी तक कुछ भी हमने विजिट नहीं किया है, ठीक है। एक और चीज यहाँ पे हम लेके आएँगे, मतलब एक और डेटा स्ट्रक्चर का हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, वो क्या है, स्टैक। हम लोग यहाँ पे एक स्टैक लेंगे। अब ये स्टैक क्या काम करेगा वो अब थोड़ी सी देर में तुम्हें समझ में आएगा। मैं यहाँ पे जीरो से डीएफएस करना स्टार्ट करती हूँ, जीरो से। तो मैं जीरो पे हूँ, मैंने जीरो को विजिट करा दिया, या जीरो विजिटेड है नहीं है, जीरो को विजिट करा दिया, ठीक है। अब मैं जीरो की लिस्ट में गई, क्या जीरो की लिस्ट तो पर खाली है यहाँ पे, तो मैं क्या करूंगी, जैसे ही जीरो की लिस्ट पूरी खत्म हो गई, क्योंकि जीरो की लिस्ट खाली थी, मैं इसको स्टैक में डलवा दूंगी, ठीक है। ये जीरो हमारा स्टैक में आ गया।
अब मैं क्या करती हूँ, अब मेरा लूप चलेगा वन के लिए। क्या वन विजिटेड है? नहीं है, तो हम वन में आ गए। मैंने वन को विजिट करा दिया, बिल्कुल। अब मैं वन की लिस्ट में चली जाती हूँ। थ्री, थ्री पे आ गई। क्या थ्री विजिटेड है क्या? थ्री विजिटेड नहीं है, इस थ्री को विजिट कराया और हम लोग कहाँ चले गए? थ्री की लिस्ट में चले गए, ठीक है। अब थ्री से हमने वापस से डीएफएस किया तो थ्री की लिस्ट में घुस जाओ, पर थ्री की लिस्ट तो खाली है, तो हमने थ्री को भी हमारी किसमें डाल दिया? स्टैक में डाल दिया। फिर यहाँ से हम रिटर्न हुए। लास्ट कॉल कहाँ से लगी थी हमारी? थ्री से लगी थी, ठीक है। तो थ्री की लिस्ट में तो कुछ भी नहीं था, हमने इसको स्टैक में डलवा दिया। फिर हम वापस कहाँ रिटर्न हो गए? वन पे आ गए। जैसे ही हम वन पे रिटर्न हुए, हमने वन की लिस्ट में और आगे देखा, क्या आगे कुछ है क्या लिस्ट में? कुछ भी नहीं है। तो हम दोबारा से कहाँ वन पे आए और इस वन को भी हमने हमारी लिस्ट में डलवा दिया, ठीक है। वन आ गया, अच्छी बात है। अब हम कहाँ चले गए? अब हम देखो, अब हम टू पे आ गए, बिल्कुल टू पे आ गए। क्या टू विजिटेड है क्या? नहीं है। टू को हमने क्या करवाया? विजिट करा दिया। अब हम टू की लिस्ट में जाएँगे तो हमें क्या मिला? थ्री मिला। देखो विजिटेड कहाँ आ गया? थ्री को हम ऑलरेडी देख चुके हैं, तो हम थ्री को वापस तो लेंगे नहीं। तो अब हम वापस से यहाँ पे क्या, टू की लिस्ट में वापस से हम लोग क्या होंगे? रिटर्न होंगे। फिर टू की लिस्ट में आगे जाके देखेंगे, पर आगे तो कुछ भी नहीं है। टू की लिस्ट खाली हो गई, तो हमने टू को भी स्टैक में ले लिया, बिल्कुल। अब हम और आगे गए, थ्री, क्या थ्री विजिटेड है क्या? थ्री तो विजिटेड है, तो इस पे तो हम देखेंगे नहीं। फिर मैं फोर पे गई, फोर से डीएफएस करूँगी, फोर विजिटेड नहीं है, तो मैंने क्या किया, फोर को विजिट कराया और फोर की लिस्ट में गई मैं। जीरो पे आई, जीरो विजिटेड है, बिल्कुल है, रिटर्न हुए, ठीक है। फिर हम कहाँ जाएँगे? वन पे जाएँगे, वन विजिटेड है, बिल्कुल है, वापस से रिटर्न हो गए, ठीक है। अब देखो रिटर्न होके हम लोग फोर में और आगे लिस्ट पे गए, क्या आगे कुछ है क्या? कुछ भी नहीं है, लिस्ट खाली हो गई, तो मैंने फोर को भी स्टैक में डाल दिया। क्या किया? फोर को भी स्टैक में डाल दिया, ठीक है। अब हम किस पे आएँगे? फाइव पे आएँगे। फाइव को देखा, क्या फाइव विजिटेड है क्या? फाइव विजिटेड नहीं है, फाइव को विजिट करा दिया और फाइव की लिस्ट में हम गए तो जीरो पे आए, जीरो विजिटेड है, वापस से हम रिटर्न हो गए। फिर हम कहाँ जाएँगे? आगे वाली लिस्ट पे जाएँगे, टू पे जाएँगे तो टू विजिटेड है, फिर हम रिटर्न हो गए। फिर हम फाइव की लिस्ट में और आगे गए, लिस्ट खत्म हो गई और फाइव को भी हमने क्या कर दिया? स्टैक में भेज दिया, ठीक है। स्टैक में हमने ले लिया। अब मैं इसको स्टैक से बाहर निकालती हूँ। देखो हर एक एलिमेंट को एक एक करके बाहर निकालती हूँ तो क्या आ जाएगा? फाइव आ जाएगा पहले, फिर फोर आ जाएगा, फिर टू आ जाएगा, फिर वन आ जाएगा, ये थ्री आ जाएगा और जीरो आ जाएगा। ये क्या आ गया? ये आ गया हमारे पास में Topological Sort. क्या आ गया हमारे पास?
Topological Sort आ गया। अब यार ठीक है, ये तो बात हो गई अप्रोच की कि हाँ ठीक है, हम लोग एक विजिटेड बनाएँगे, हम लोग एक स्टैक बनाएँगे और सबको स्टैक में स्टोर करा लेंगे। बट पॉइंट यहाँ पे आता है कि ये जो हमारे पास में स्टैक है, ये स्टैक हमें Topological Sort कैसे लाके दे रही है, Topological Sort किस तरीके से लाके दे रही है, बात यहाँ पे आती है। तो इसको थोड़ा विजुअलाइज करते हैं। कुछ इस तरीके की हमारी एडजेसेंसी लिस्ट होती है और हम जहाँ से डीएफएस चालू करते हैं, मैंने जीरो से चालू किया, मैं इसकी लिस्ट में गई, ठीक है, फिर इसके नेबर्स से इस उनकी लिस्ट में चली गई, ऐसे करते हैं। अब यार देखो, जीरो की इन डिग्री क्या है, सबसे ज्यादा है, जीरो की इन डिग्री सबसे ज्यादा है। अब यार इसकी इन डिग्री सबसे ज्यादा है तो ये तो सबसे नीचे आना चाहिए, मतलब हमारे टोपोलॉजिकल ऑर्डर में सबसे लास्ट में आना चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने इसको स्टैक में सबसे नीचे रखवा दिया, बिल्कुल। अब वन की इन डिग्री हमारी देखो, वन की इन डिग्री क्या है, वन है, जो कि जीरो से तो कम ही है, ठीक है। अब मैं क्या गई, मैं वन से थ्री पे चली गई, ठीक है। मैं थ्री की लिस्ट में जब गई तो थ्री की लिस्ट में कोई भी नहीं था, ठीक है। थ्री की लिस्ट बिल्कुल खाली थी और मैंने थ्री को भी अपनी स्टैक में डाला था। अब यहाँ पे Graph से हम ऑब्जर्व करें तो थ्री की इन डिग्री फिर ज्यादा है, सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो यार देखो बात क्या हो रही है, बात ये हो रही है कि जिनकी भी इन डिग्री सबसे ज्यादा है ना, वो सारे हमारे स्टैक में सबसे बॉटम में आते जा रहे हैं, बिल्कुल आते जा रहे हैं ना। अब यार देखो स्टैक में सबसे बॉटम पे आते जा रहे हैं, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इनकी आउट डिग्री की बात करूँ अगर मैं, तो इनकी आउट डिग्री उतनी ही कम होगी, ठीक है। जैसे अगर मैं इसकी आउट डिग्री की बात करूँ तो बिल्कुल जीरो है, थ्री की आउट डिग्री की बात करूँ तो बिल्कुल जीरो है। तो यार स्टैक काम इसलिए कर रही है क्योंकि स्टैक में है ना सबसे नीचे वो वाले लोग आ रहे हैं जिनके है ना नेबर्स कम है, जिनके नेबर्स क्या है, कम है, ठीक है, वो लोग आ रहे हैं। और एक तो नेबर्स की बात हो गई, दूसरी वो लोग आ रहे हैं जिनकी इन डिग्री क्या है, मैक्सिमम है। और इन डिग्री किनकी मैक्सिमम होती है, जिनके ज्यादा से ज्यादा नोड्स के कनेक्शंस होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे हमारी ये स्टैक वर्क कर रही है। अब ये तो बात हो गई। और हमारे क्या किया हमने, मतलब कि बेसिकली कुछ नहीं किया है यहाँ पे, जो भी नेबर्स है ना, जो भी इनके नेबर्स हैं उनके हिसाब से हमने किसका पता लगाया, हमने हमारे टोपोलॉजिकल ऑर्डर का पता लगाया। अब हम इसको कोड करके देख लेते हैं।
टोपो सॉर्ट निकालना है और वेक्टर इंट रिटर्न करना है तो मैं एक काम करती हूँ, यहाँ पे जो वेक्टर इंट आंसर है उसको बना लेती हूँ, ठीक है? और मैं एक वेक्टर बूल विजिटेड या फिर एक काम करते हैं, हम लोग सेट बनाते हैं। एक अनऑर्डर्ड क्या बनाएँगे? सेट बनाएँगे। ये सेट क्या करता है? ये डुप्लीकेट्स को नहीं रखता है, डुप्लीकेट्स को नहीं रखता है, ठीक है? तो मैं एक सेट विजिटेड बना लेती हूँ यहाँ पे, ठीक है? अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे यहाँ पे हमारा इंटीजर we है, जो कि वर्टाइसेस है हमारी, और एडजेसेंसी लिस्ट है। तो मैं काम करती हूँ, मैं एक फॉर लूप का यूज़ करती हूँ यहाँ पे। कहाँ से? और हाँ मेरे को यहाँ पे एक स्टैक भी बनानी होगी तो मैं एक स्टैक भी बना लेती हूँ यहाँ पे, इंटीजर टाइप की और एस टी, ठीक है? तो मैं कहाँ से I equal to zero से लेकर आई लेस देन वी तक चलूँगी, आई प्लस प्लस, ठीक है? अगर मेरे सेट में एस टी डॉट फाइंड, अगर मेरे सेट में जो भी आई है equal equal S T dot end, मतलब सेट में नहीं मिला वो, ठीक है? इसका मतलब क्या होता है कि अगर मेरा कोई भी आई एलिमेंट है वो हमारे सेट में प्रेजेंट नहीं है, equal equal S T dot end का मतलब सेट, सेट में प्रेजेंट नहीं है, तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, डी एफ एस कॉल करा देंगे उस आई के लिए, ठीक है, और उसकी एडजेसेंसी लिस्ट को भी भेज देंगे। अब हम डी एफ एस करते हैं इसका, तो वॉइड टाइप का फंक्शन है जिसमें हमारा क्या है, जिसमें हमारा इंट एस आर सी है और हमारा एक ये वेक्टर है, ठीक है, vector int A D J adjacency list है, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे भेज दिया। अब मैं पूछूँगी कि क्या वो हमारा विजिटेड तो नहीं है, अगर विजिटेड होगा तो किसमें मिल जाएगा। देखो एस टी की जगह मेरे को मेरा सेट तो विजिटेड नाम का था ना, तो मेरे को यहाँ पे विजिटेड कराना होगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे पूछूँगी कि अगर मेरा visited dot find S R C not equal to visited dot end, मतलब कोई सोर्स मेरे को ऑलरेडी मिल गया है मेरे सेट में, अब क्योंकि मैंने सेट यूज किया है और सेट डुप्लीकेट्स तो लेता नहीं है, तो अगर वो ऑलरेडी मिल गया है तो हम यहाँ से रिटर्न हो जाएँगे, सिंपली आगे नहीं जाएँगे। नहीं तो मैं क्या करूँगी, अपन उसको विजिट कराऊँगी तो सेट में डाल दूँगी उसको, ठीक है, और फिर मैं उसके लिए डीएफएस कॉल करूँगी, मतलब उसके नेबर्स को जाके देखूँगी सबसे पहले तो। तो I T equal to A D J of S R C, जो भी सोर्स है, डॉट बिगिन, आइटरेटर का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है, I T not equal to A D J of S R C dot end तक colon I T plus plus, ठीक है, ये मैंने काम यहाँ पे किया। फिर मैं डी एफ एस कॉल कर दूंगी किसके लिए, उसके पड़ोसी के लिए, तो स्टार I T भेज दूंगी और हमारे ए डी जे को भेज दूंगी। अब देखो जब हमने पूरे नेबर्स को चेक कर लिया तो मैं लास्ट में क्या करूंगी, मेरी जो भी स्टैक है ना उसमें मैं पुश करा दूंगी अपने सोर्स को, ठीक है। तो ध्यान से देखो यहाँ पे चल कैसे रहा है।
मैंने क्या किया, मैंने एक तो यहाँ पे ये मेरा सेट बना लिया, ठीक है। ये विजिटेड है जो कि डुप्लीकेट्स को नहीं रखेगा, डुप्लीकेट्स इसमें नहीं आएँगे, ठीक है। एक मैंने स्टैक बना ली अपनी, क्या मेरे इस विजिटेड में ज़ीरो है क्या? नहीं है, ठीक है। तो मैं ज़ीरो से डीएफएस करूँगी। क्या मेरे विजिटेड में ज़ीरो है? नहीं है। तो मैंने क्या किया, विजिट कराया ज़ीरो को, बिल्कुल कराया। अब ज़ीरो की लिस्ट में देखो क्या है, ज़ीरो की लिस्ट में हमारा यहाँ पे कुछ भी नहीं है, वन की लिस्ट में ज़ीरो है, टू की लिस्ट में ज़ीरो है और थ्री की लिस्ट में भी कौन है, ज़ीरो है, ठीक है। अब मैंने ना ज़ीरो के नेबर्स को जाके देखा, ज़ीरो के नेबर्स पे गई, कुछ है, कुछ भी नहीं है। फिर मैं लूप में तो गई नहीं, मैं यहाँ पे आ गई, मैंने स्टैक में किसको भेज दिया, ज़ीरो को भेज दिया, ठीक है। अब मेरा वापस मैं यहाँ पे आ गई, लास्ट कॉल मेरी यहाँ से ही लगी थी ना, तो मेरा लूप आगे वन से चला। क्या वन मेरा इसमें है क्या सेट में? नहीं है। तो मैंने वन के लिए डीएफएस कॉल करा दिया। वन को मैंने क्या किया, विजिट कराया, बिल्कुल वन को विजिट कराया। अब उसके नेबर्स को चेक करेंगे, तो मैं उसके नेबर पे गई, बिल्कुल देखो ज़ीरो के लिए वापस मेरा क्या कॉल हुआ, डीएफएस कॉल हो गया, बिल्कुल हो गया। क्या ज़ीरो मेरे सेट में ऑलरेडी है क्या? बिल्कुल प्रेजेंट है। तो हम लोग यहाँ से क्या हो गए, वापस वन वाली कॉल पे रिटर्न हो गए, बिल्कुल वन वाली कॉल पे रिटर्न हो गए। ये फॉर लूप, अब ये फॉर लूप पे हम लोग दोबारा से आए, तो मैंने क्या किया, वन की लिस्ट में आगे जाके और देखा, पर लिस्ट तो खाली है, कुछ है ही नहीं, तो मैंने स्टैक में वन को और पुश करा दिया, ठीक है। फिर मैं वापस से यहाँ पे आ गई, लास्ट कॉल मेरी यहीं से ही लगी थी। अब मैंने सेम काम टू के लिए किया और फिर थ्री के लिए किया, तो टू भी हमारा आ जाएगा और थ्री भी आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इनको स्टैक से बाहर निकालेंगे। तो जब मैंने थ्री को निकाला, थ्री को अपने आंसर में ले लिया, टू को निकाला, टू को अपने आंसर में ले लिया, वन को निकाला, वन को आंसर में ले लिया और जीरो को निकाला, जीरो को आंसर में ले लिया। तो अब तुम्हें विजुअलाइज हुआ कि स्टैक कैसे हमें टोपोलॉजिकल ऑर्डर ला के दे रही है, ठीक है। स्टैक जिसकी इन डिग्री मैक्सिमम है ना, उसको अपने आप ही बॉटम में रखवा रही है, ठीक है। तो यार अब हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारी ये जो स्टैक तैयार होकर आई है ना, उसमें से सारे सामान को बाहर निकाल लेंगे। तो while not S T dot empty, जब तक मेरी स्टैक खाली नहीं हो जाती है तब तक क्या करो, answer dot push underscore back, मतलब आंसर में क्या भेज दो, एस टी डॉट टॉप को भेज दो, ठीक है, और इसको स्टैक से बाहर निकाल दो। एंड लास्ट में क्या करो, लास्ट में करवा दो रिटर्न आंसर, ठीक है। अब हम इसको रन करके देख लेते हैं और हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। तो यार ये था हमारा सिंपली डेप्थ फर्स्ट सर्च से क्या करना, Topological Sort करना। मुझे लगता है तुम्हें ये Topological Sort अब तो पूरा का पूरा समझ में आ ही गया होगा। अगर समझ आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much.